राजनीति विज्ञान विषय में आज हम प्रवक्ता राजनीति विज्ञान, सहायक अध्यापक नागरिक शास्त्र, सहायक अध्यापक सामाजिक विज्ञान और ऐसे सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। पहला प्रश्न है, किस विचारक के अनुसार समानता अप्राकृतिक एवं अवांछनीय धारणा है? इसके विकल्प हैं जॉन रॉल्स, अरस्तु, मैकियावेली, टी एच ग्रीन। इसका सही उत्तर है अरस्तु। अरस्तु ने कहा कि समानता अप्राकृतिक और अवांछनीय धारणा है। अगला प्रश्न है, युद्ध पुरुषों के लिए उसी तरह है जिस प्रकार मातृत्व महिलाओं के लिए, यह कथन किसका है? इसके विकल्प हैं माओ, स्टालिन, हिटलर, मुसोलिनी। इसका सही उत्तर है मुसोलिनी। मुसोलिनी ने कहा था कि युद्ध पुरुषों के लिए उसी तरह है जिस प्रकार मातृत्व महिलाओं के लिए, यानी कि पुरुषों के लिए वह युद्ध अत्यावश्यक मानता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन गलत है? इसमें विकल्प दिए हैं Das Kapital, Karl Marx, a grammar of politics, Laski, state and revolution, Lenin, political liberalism. इसमें जो दास कैपिटल है वह कार्ल मार्क्स ने लिखी है। ए ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स के लेखक लास्की हैं। स्टेट एंड रिवॉल्यूशन लेनिन के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। वहीं पॉलिटिकल लिबरलिज्म रॉबर्ट नॉजिक ने नहीं लिखी है, यह जॉन रॉल्स की पुस्तक है। अगला अगला प्रश्न है, एक संघात्मक सरकार में केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन किसके द्वारा किया जाता है? यानी कि जो संघात्मक सरकार होती है, शासन प्रणाली होती है, उसमें केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन कौन करता है? इसके विकल्प हैं राष्ट्रपति द्वारा, संसद द्वारा, संविधान द्वारा, न्यायपालिका द्वारा। इसका सही उत्तर है संविधान द्वारा। संघात्मक सरकार में जो शक्तियां बटी रहती हैं वह संविधान के द्वारा बटी रहती हैं। अगला प्रश्न है, लोकसभा की लोक लेखा समिति की समयावधि कितनी होती है? यानी कि जो लोक लेखा समिति है वह कितने वर्ष के लिए बनाई जाती है? इसके विकल्प हैं एक वर्ष, पांच वर्ष, तीन वर्ष, अनिश्चित। इसका सही उत्तर है एक वर्ष। जो लोक लेखा समिति यानी कि पब्लिक अकाउंट कमेटी होती है वह एक वर्ष के लिए गठित की जाती है, अर्थात इसका गठन हर वर्ष किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सीमित सरकार का समर्थक है? यानी कि कौन सा विचारक है जो लिमिटेड गवर्नमेंट को सही मानता है? इसके विकल्प हैं रूसो, लॉक, कांट, हॉब्स। इसका सही उत्तर है जॉन लॉक। जॉन लॉक ने सीमित संप्रभुता या सीमित सरकार का समर्थन किया है। अगला प्रश्न है, आर्थिक समानता के बिना राजनीतिक स्वतंत्रता मिथक है, यह कथन किस विचारक का है? यानी कि वह कौन सा विचारक है जो आर्थिक समानता को ज्यादा महत्व देता है और उसका कहना है कि आर्थिक समानता के बिना राजनीतिक स्वतंत्रता मिथक है। इसके विकल्प हैं अरस्तु, T H Green, G D H Cole, John Rawls. इसका सही उत्तर है जी डी एच कोल। अगला प्रश्न है, दबाव समूह का स्वभाव होता है। इसके विकल्प हैं राजनीतिक दल के रूप में, कार्यपालिका के रूप में, न्यायपालिका के रूप में, अदृश्य सरकार के रूप में। जो दबाव समूह होते हैं, प्रेशर ग्रुप होते हैं, वे अक्सर अदृश्य सरकार के रूप में देखे जाते हैं। अगला प्रश्न है, संविधान का संरक्षक कौन है, यानी कि संविधान की रक्षा करने की जिम्मेदारी किसके पास है। इसके विकल्प हैं राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, सर्वोच्च न्यायालय, संसद। संविधान के संरक्षक के रूप में सर्वोच्च न्यायालय काम करता है, यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट है वह संविधान का संरक्षक है। अगला प्रश्न है, राज्य शोषण का एक साधन है, यह कथन किसका है, यानी कि कौन सा विचारक यह मानता है कि राज्य एक शोषण का यंत्र है या शोषण का साधन है। इसके विकल्प हैं प्लेटो, कार्ल मार्क्स, अरस्तु, टी एस ग्रीन। इसका सही उत्तर है कार्ल मार्क्स। कार्ल मार्क्स मानता है कि राज्य शोषण का एक साधन है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति के चुनाव में निम्न में से कौन भाग नहीं लेता है। इसके विकल्प हैं राज्यसभा के मनोनीत सदस्य, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। इसका सही उत्तर है राज्यसभा के मनोनीत सदस्य। राष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभाओं के जो मनोनीत सदस्य होते हैं वो भाग नहीं लेते हैं। राष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य और विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य तो भाग लेते हैं, लेकिन जो मनोनीत सदस्य होते हैं वे भाग नहीं लेते हैं, यानी कि विकल्प क गलत है, यानी कि राज्यसभा के मनोनीत सदस्य। अगला प्रश्न है, किस रिट का अर्थ है हम आदेश देते हैं, यानी कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस, बत्तीस में, जिसे हम संवैधानिक उपचारों का अधिकार भी कहते हैं, उसमें कौन सी रिट यानी कि याचिका ऐसी है जिसका अर्थ है हम आदेश देते हैं। इसके विकल्प दिए हैं परमादेश, बंदी प्रत्यक्षीकरण, प्रतिषेध, अधिकार परीक्षा। इसका सही उत्तर है परमादेश, जिसका अर्थ होते हैं, अर्थ होता है we command, हम आदेश देते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक तिलक द्वारा नहीं लिखी गई है, यानी कि बाल गंगाधर तिलक ने कौन सी पुस्तक नहीं लिखी है, हमें उस पुस्तक का चयन करना है। इसमें विकल्प दिए हैं Gita Rahasya, the Orion, Arctic home in the Vedas, politics. इसमें जो पुस्तक पॉलिटिक्स है वह अरस्तु के द्वारा लिखी गई है, जबकि Gita Rahasya, the Orion, Arctic home in the Vedas ये सभी पुस्तकें बाल गंगाधर तिलक के द्वारा लिखी गई है।
अगला प्रश्न है, समाजवाद यानी कि सोशलिज्म शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसके द्वारा किया गया? यानी कि वह कौन सा विचारक है जिसने सबसे पहले समाजवाद शब्द का प्रयोग किया? इसके विकल्प हैं Karl Marx, Lenin, Robert Owen, Stalin. इसका सही उत्तर है रॉबर्ट ओवन। सबसे पहले समाजवाद शब्द का प्रयोग रॉबर्ट ओवन के द्वारा किया गया। अगला प्रश्न है, कौटिल्य का मंडल सिद्धांत किससे संबंधित है? कौटिल्य ने मंडल सिद्धांत दिया है, वह किससे संबंधित है? आर्थिक नीति से, राष्ट्रवाद से, विदेश नीति से, न्याय से। इसका सही उत्तर है विदेश नीति से, यानी कि जो कौटिल्य का मंडल सिद्धांत है वह विदेश नीति से संबंधित है। अगला प्रश्न है, संप्रभुता एक विशिष्टता है, इसमें वो कौन सा विकल्प होगा? जनता की, सरकार की, राज्य की, न्यायपालिका की। जो राज्य है उसका एक महत्वपूर्ण तत्व संप्रभुता होता है और संप्रभुता के बिना राज्य काम नहीं कर सकता है, इसलिए राज्य का जो सबसे विशिष्ट गुण है वह संप्रभुता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में किस संविधान संशोधन द्वारा समाजवादी, पंथ निरपेक्षता एवं राष्ट्र की अखंडता शब्द को जोड़ा गया है? यानी कि भारतीय संविधान में वह कौन सा संशोधन किया गया जिसमें समाजवादी, पंथ निरपेक्षता और राष्ट्र की अखंडता शब्द को जोड़ा गया? इसके विकल्प हैं उनपचासवें संविधान संशोधन द्वारा, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, छियालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, पैंतालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। इसका सही उत्तर है बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। यह संशोधन वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। अगला प्रश्न है, राज्य साधन है साध्य नहीं, यह किस विचारधारा से संबंधित है? यानी कि वह कौन सी विचारधारा है जो राज्य को साधन मानती है, साध्य नहीं? इसके विकल्प हैं समाजवाद, व्यक्तिवाद, उदारवाद, अराजकतावाद। इसका सही उत्तर है व्यक्तिवाद। व्यक्तिवाद राज्य को साधन मानता है, साध्य नहीं। अगला प्रश्न है, भारत में जो केंद्रीय मंत्रिपरिषद है वह किसके प्रति उत्तरदायी होती है? यानी कि संघ सरकार की जो मंत्रिपरिषद होती है वह किसके प्रति उत्तरदायी होती है? इसके विकल्प हैं राज्यसभा के, राष्ट्रपति के, लोकसभा के, जनता के। इसका सही उत्तर है लोकसभा के। यानी कि जो केंद्रीय मंत्रिपरिषद होती है वह सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी रहती है। अगला प्रश्न है, भारत में नागरिकता संबंधी विधान बनाने का अधिकार किसे प्राप्त है? यानी कि नागरिकता से संबंधित जो कानून बनाए जाते हैं वह किसके द्वारा बनाए जाते हैं? इसके विकल्प हैं संसद द्वारा, लोकसभा द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा, न्यायपालिका द्वारा। यानी कि जो नागरिकता संबंधी कानून है वह कौन बनाता है? इसका सही उत्तर है संसद। भारत में जो नागरिकता संबंधी कानून होते हैं उन्हें संसद बनाती है। अगला प्रश्न है।
महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब चुने गए थे? इसके विकल्प हैं वर्ष 1930, वर्ष 1940, वर्ष 1945, वर्ष 1934। इसमें सभी विकल्प गलत हैं। महात्मा गांधी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष वर्ष 1924 में चुना गया था। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस विचारक ने सामाजिक संविदा यानी कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट नामक पुस्तक लिखी है? इसके विकल्प हैं Hobbes, Locke, Rousseau, John Rawls. इसका सही उत्तर है रूसो। रूसो एक प्रसिद्ध विचारक हैं जिन्होंने सोशल कॉन्ट्रैक्ट नामक पुस्तक लिखी। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उद्देश्य है, तो जो राज्य के नीति तत्व हैं वो क्यों रखे गए हैं, क्या उद्देश्य है इनका? पहला विकल्प है साम्यवादी राज्य की स्थापना करना, पूंजीवादी राज्य की स्थापना करना, लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना, संसदीय सरकार का निर्माण करना। भारतीय संविधान के भाग चार में राज्य के नीति तत्व हैं। इन नीति निर्देशक तत्वों को रखने का मुख्य उद्देश्य है लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी विचारधारा सामाजिक न्याय की अवधारणा पर बल देती है? यानी कि वो कौन सी विचारधारा है जो सोशल जस्टिस की बात करती है? इसके विकल्प हैं मार्क्सवादी, उदारवादी, पूंजीवादी, बहुलवादी। सामाजिक न्याय के बारे में मार्क्सवादी विचारधारा प्रमुख है और इसका मानना है कि राज्य जो है शोषण का यंत्र है। यह राज्य को शोषण के यंत्र मानते हुए इसकी समाप्ति की बात करता है। वर्गविहीन और राज्यविहीन समाज के द्वारा ही यह सामाजिक न्याय को बल देता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण यानी कि डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन से संबंध रखता है? इसके विकल्प हैं साम्यवादी व्यवस्था, पूंजीवादी व्यवस्था, पंचायती राज की व्यवस्था, उदारीकरण। हम जानते हैं कि भारत में जो पंचायती राज की व्यवस्था है, जिसे हम त्रिस्तरीय व्यवस्था कहते हैं, यह डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन यानी कि प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण से संबंध रखती है। भारतीय संविधान का जो ग्यारहवीं अनुसूची है वह पंचायती राज से संबंधित है। अगला प्रश्न है, भारत में राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने का अधिकार किसे है? यानी कि राष्ट्रपति को हटाने के लिए महाभियोग की जो प्रक्रिया अपनाई जाती है वह किसके द्वारा लाई जाती है? जनता को है अधिकार, राज्यों की विधानसभाओं को है, सर्वोच्च न्यायालय को है, संसद के दोनों सदनों को है। इसका सही विकल्प है संसद के दोनों सदनों को। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया संसद के किसी भी सदन से प्रारंभ हो सकती है और यह दोनों सदनों में विशेष बहुमत से पारित होना चाहिए। अगला प्रश्न है, भारत में द्वितीय पंचवर्षीय योजना की मुख्य प्राथमिकता क्या थी? भारत में विकास के लिए पंचवर्षीय योजना चली और इन पंचवर्षीय योजना में जो द्वितीय पंचवर्षीय योजना थी उसकी मुख्य प्राथमिकता क्या थी? इसके विकल्प हैं रोजगार में वृद्धि करना, कृषि एवं सिंचाई परियोजना का विस्तार करना, क्षेत्रीय असंतुलन को समाप्त करना, तीव्र गति से उद्योगों का विकास करना। इसका सही उत्तर है तीव्र गति से उद्योगों का विकास करना, क्योंकि जो पहली पंचवर्षीय योजना थी उसमें जो मूल मंत्र था वह धैर्य था और उसमें सिंचाई और कृषि से संबंधित परियोजनाओं को लागू किया गया था। अगला प्रश्न था, प्रश्न है कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका विनिश्चय किसके द्वारा किया जाता है? इसके विकल्प हैं राष्ट्रपति द्वारा, प्रधानमंत्री द्वारा, न्यायपालिका द्वारा, लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका विनिश्चय लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति की जो आपातकालीन शक्तियां हैं या आपातकालीन से संबंधित प्रावधान हैं, वे किस देश से लिए गए हैं? हम जानते हैं भारतीय संविधान में अनुच्छेद तीन सौ बावन, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, अनुच्छेद तीन सौ साठ, तीन आपातकालीन शक्तियां राष्ट्रपति को दी गई हैं। ये किस देश से लिए गए हैं? इसके विकल्प हैं ऑस्ट्रेलिया, संयुक्त राज्य अमेरिका, आयरलैंड, जर्मनी के वीवर संविधान से। इसका सही उत्तर है जर्मनी के वीवर संविधान से। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन गलत है? इसमें विकल्प दिए हैं। पहला है राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतरण है, हीगल। राज्य एक शोषण का यंत्र है, कार्ल मार्क्स। स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरोधी हैं, लॉर्ड एक्टन। समानता अप्राकृतिक और अवांछनीय है, प्लेटो। इसमें जो पहला विकल्प है राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतरण है या राज्य को ईश्वर के रूप में हीगल ने माना, यह सही है। दूसरा, राज्य एक शोषण का यंत्र है, कार्ल मार्क्स, यह भी सही है। वहीं स्वतंत्रता और समानता को एक दूसरे के विरोधी के रूप में लॉर्ड एक्टन देखते हैं, जबकि समानता अप्राकृतिक और अवांछनीय है, यह कथन अरस्तु का है, यानी कि विकल्प घ गलत है। यहाँ पर यह विकल्प अरस्तु ने दिया है। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में यह लिखा है कि भारत राज्यों का संघ है? इसके विकल्प हैं अनुच्छेद एक, अनुच्छेद चार, अनुच्छेद ग्यारह, अनुच्छेद बत्तीस। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में लिखा है कि भारत राज्यों का संघ है। अगला प्रश्न है, प्रतिनिधि शासन यानी कि रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट नामक पुस्तक किसने लिखी है? इसके विकल्प हैं John Rawls, J S Mill, Jeremy Bentham, Karl Marx. इसका सही उत्तर है J S Mill. John Stuart Mill ने प्रतिनिधि शासन नामक पुस्तक लिखी है।
अगला प्रश्न है, हॉब के, हॉब्स के अनुसार मानव स्वभाव विवेकशील है, शांत है, स्वार्थी तथा झगड़ालू है, प्रकृति प्रेमी है। हॉब्स ने मानव स्वभाव को स्वार्थी और झगड़ालू कहा है। मानव स्वभाव को देखते हुए हॉब्स एक निरंकुश शासक की बात करता है, वह निरंकुश संप्रभुत्ता को महत्व देता है। इसका विकल्प ग सही है। अगला प्रश्न है, 1688 की गौरवपूर्ण क्रांति किस देश में हुई थी? इसके विकल्प हैं अमेरिका, इंग्लैंड, जापान, जर्मनी। 1688 की गौरवपूर्ण क्रांति इंग्लैंड में हुई थी। अगला प्रश्न है, बाह्य संप्रभुत्ता की अवधारणा किसने दी है? इसके विकल्प हैं रूसो, प्लेटो, ग्रोशियस, कांट। इसका सही उत्तर है ग्रोशियस। बाह्य संप्रभुत्ता की अवधारणा ग्रोशियस से संबंधित है। अगला प्रश्न है, दितांत का अर्थ है महाशक्तियों के बीच मेल मिलाप का, शांतिपूर्ण सहअस्तित्व, तनाव की समाप्ति, तनाव का शैथिल्य। दितांत शब्द हम शीत युद्ध के दौरान सुना है हमने। शीत युद्ध के दौरान डिटेंट यानी कि तनाव के शैथिल्य के माहौल को दितांत कहा जाता है। अगला प्रश्न है, तृतीय विश्व यानी कि थर्ड वर्ल्ड शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस विचारक ने दिया है? इसके विकल्प हैं Bernard Baruch, Morgenthau, Willy Brandt, Alfred Sauvy. यानी कि जो तृतीय विश्व है, थर्ड वर्ल्ड की बात जो है वह कौन करता है, किस विचारक ने की है? इसका सही उत्तर है अल्फ्रेड शोवी। वर्ष उन्नीस सौ बावन में पहली बार तृतीय विश्व शब्द का प्रयोग अल्फ्रेड शोवी के द्वारा किया गया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन गलत है? जो गलत है हमें उसका चुनाव करना है। भूमि सुधार नौवीं अनुसूची, राज्यसभा के लिए प्रतिनिधित्व चतुर्थ अनुसूची, जनजातियों क्षेत्रों से संबंधित प्रावधान छठी अनुसूची, पंचायती राज से संबंधित प्रावधान दसवीं अनुसूची। इसमें जो पहला विकल्प है नौवीं अनुसूची भूमि सुधार, यह बिल्कुल सही है। चतुर्थ अनुसूची राज्य सभा के लिए प्रतिनिधित्व, यह भी सही है। छठी अनुसूची में जनजाति क्षेत्रों का प्रावधान है, यह भी सही है। लेकिन जो विकल्प घ दिया है पंचायती राज से संबंधित प्रावधान, यह दसवीं अनुसूची में न होकर ग्यारहवीं अनुसूची में दिया गया है। अगला प्रश्न है, जॉन रॉल्स का न्याय सिद्धांत किस विचारधारा पर आधारित है? इसके विकल्प हैं समाजवादी, उपयोगितावादी, आदर्शवादी, उदारवादी। इसका सही उत्तर है उदारवादी। जॉन रॉल्स का न्याय सिद्धांत उदारवाद पर आधारित है। अगला प्रश्न है, राज्य विधि विधि का यानी कि कानून का शिशु तथा जनक दोनों ही है, यह कथन किस विचारक का है? यानी कि किस विचारक ने यह कहा है कि राज्य जो है कानून का शिशु और जनक दोनों है। इसके विकल्प हैं हॉब्स, प्लेटो, हीगल, मैकाइवर। यह प्रसिद्ध कथन मैकाइवर का है।
अगला प्रश्न है, गुट तंत्र का लौह नियम किसने प्रतिपादित किया है? इसके विकल्प हैं पैरेटो, मोस्का, अरस्तु, रॉबर्ट मिचेल्स। गुट तंत्र का लौह सिद्धांत यानी कि आयरन लॉ ऑफ ऑलिगार्की यह रॉबर्ट मिचेल्स ने दिया है। अगला प्रश्न है, किसने कहा कि क्रांति का कारण सदैव असमानता में पाया जाता है? इसके विकल्प हैं प्लेटो, सेवाइन, बार्कर, अरस्तु। रिवॉल्यूशन की बात अरस्तु करता है, यह कथन अरस्तु से संबंधित है और अरस्तु कहता है कि जो क्रांति होती है वह कहीं ना कहीं असमानता के कारण होती है। यदि देश में असमानता होगी तो कहीं ना कहीं वह वहां क्रांति भी देखने को मिलेगी। अगला प्रश्न है, भारत में राज्य लोक सेवा आयोग के किसी सदस्य को मुक्त करने का अधिकार किसे प्राप्त है? इसके विकल्प हैं प्रधानमंत्री को, राज्यपाल को, राष्ट्रपति को, राज्य के मुख्यमंत्री को। राज्य लोक सेवा आयोग के जो सदस्य हैं उन्हें राज्यपाल के द्वारा नियुक्ति दी जाती है, लेकिन जब इन्हें हटाने की बात आती है या मुक्त करने की बात आती है तो इन्हें मुक्त राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में लोकपाल की नियुक्ति की सिफारिश किस आयोग के द्वारा की गई थी? इसके विकल्प हैं संथानम आयोग, प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग, बलवंत राय मेहता समिति, राज्य पुनर्गठन आयोग समिति। भारत में लोकपाल, जिसे हम ओम्बुड्समैन कहते हैं, यह स्वीडन से आया था। स्वीडन में सबसे पहले लोकपाल की नियुक्ति हुई थी। भारत में यह विचार प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग के द्वारा दिया गया वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में। अगला प्रश्न है, किस साम्यवादी विचारक ने जन क्रांति के विचार का प्रतिपादन किया है? इसके विकल्प हैं Mao Tse Tung, Karl Marx, Stalin, Mikhail Gorbachev. इसका सही उत्तर है माओ त्से तुंग। जन क्रांति यानी कि जो पीपुल रिवॉल्यूशन है उसकी बात माओ त्से तुंग के द्वारा की गई है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन गलत है? इसके विकल्प हैं दार्शनिक अराजकतावादी महात्मा गांधी, संपूर्ण क्रांति जयप्रकाश नारायण, दल विहीन लोकतंत्र जवाहरलाल नेहरू, चौखंबा राज्य राम मनोहर लोहिया। इसमें जो विकल्प ग है दल विहीन लोकतंत्र, इसकी बात जयप्रकाश नारायण के द्वारा की गई है, न कि जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, यानी कि विकल्प ग गलत है। अगला प्रश्न है, किसने कहा कि राज्य के नीति निषेधक तत्वों का उद्देश्य एक आर्थिक प्रजातंत्र की स्थापना करना है? यानी कि जो भाग चार में डायरेक्टिव प्रिंसिपल दिए हैं स्टेट्स के, उनका उद्देश्य एक आर्थिक प्रजातंत्र की स्थापना करना है। यह विचार किसका है? इसके विकल्प हैं जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, सरदार पटेल, भीमराव अंबेडकर। इसका सही उत्तर है भीमराव अंबेडकर।
अगला प्रश्न है, इतिहास कुलीन वर्गों का शमशान है, यह कथन किस राजनीतिक विचारक का है? यानी कि किसने कहा कि जो इतिहास है वह कुलीन वर्गों का शमशान है? इसके विकल्प हैं Karl Popper, Mosca, Vilfredo Pareto, Schumpeter. यह प्रसिद्ध कथन विल्फ्रेडो पैरेटो का है। अगला प्रश्न है, आर्थिक मानव की संकल्पना किस विचारक के द्वारा प्रस्तुत की गई है? इसके विकल्प हैं Herbert Spencer, John Locke, Robert Nozick, Adam Smith. आर्थिक मानव की संकल्पना एडम स्मिथ ने प्रस्तुत की है। उनकी एक प्रसिद्ध बुक है द वेल्थ ऑफ नेशन, उसमें उन्होंने मानव के आर्थिक स्वतंत्रता की वकालत की है। अगला प्रश्न है, किस राजनीतिक विचारक ने राजनीतिक संप्रभुता की अवधारणा को सर्वप्रथम प्रस्तुत किया? यानी कि वह कौन सा विचारक है जो पॉलिटिकल सोवरेनिटी की बात करता है? इसके विकल्प हैं A V Dicey, Rousseau, Hobbes, Austin. इसका सही उत्तर है A V Dicey. A V Dicey ने राजनीतिक संप्रभुता की अवधारणा को प्रस्तुत किया था। अगला प्रश्न है, कौटिल्य की रचना अर्थशास्त्र किस विषय से संबंधित है? इसके विकल्प हैं अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, राजनीति विज्ञान, रसायन शास्त्र। कौटिल्य की जो रचना है अर्थशास्त्र, वह राजनीति विज्ञान से संबंधित है। आज के इस प्रश्न पत्र में हमने 50 प्रश्नों का अध्ययन किया। आप इसी तरह से हमारे चैनल पर बने रहें। हम आगे भी इसी प्रकार अन्य अभ्यास प्रश्न पत्रों का अध्ययन करेंगे। आज के इस प्रश्न पत्र में इतना ही। धन्यवाद।